हेलो गाइस, आप सभी का RUSH CANTEEN में हार्दिक अभिनंदन। आज हम जो सब्जी बनाने जा रहे हैं उसमें किसी भी तरह के मसाले की ज़रूरत नहीं है। केवल 2 चम्मच तेल में हम इसे बनाएंगे। देखकर लग नहीं रहा है कि बिल्कुल भी मसाले हमने इसमें यूज़ नहीं किए, ना तो मैंने हल्दी पाउडर डाला, ना मिर्ची और ना ही धनिया पाउडर। तो इस तरह की अमेजिंग सी सब्जी आप अपने लंच बॉक्स में, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में, आप अपने ब्रेकफास्ट में, डिनर में, किसी में भी बनाकर एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए जानते हैं कि क्या है इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर कढ़ाई में मैंने 2 चम्मच तेल डाल दिया है और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है और तेल गर्म हो चुका है। इसमें मैं डाल रही हूँ 1/4 छोटी चम्मच सरसों के दाने और उतना ही मैं जीरा डाल दूंगी। इन दोनों चीज़ों को पकने के बाद इसमें डाल रही हूँ 1 छोटी चम्मच अदरक, जिसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। ये देखिए तीनों चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। यहाँ पर मैंने 4 आलू को धोकर, छील कर और इस तरह से लंबाई में काट लिए हैं, वो इसमें ऐड कर दूंगी। इसे हमें सौते करना है, हमें जस्ट इसे फ्राई करना है। तो इसी तरह से हम चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आलू फ्राई करते करते ये थोड़े से कुक हो जाएं। तो ये देखिए बढ़िया से फ्राई होते जा रहे हैं ये। अब इसी के साथ में हम डाल देंगे ये बैगन। तो बैगन भी मैंने 2 लिए हैं, उसको भी इसी आकार में मैंने काट लिया है बिना छीले हुए। तो बैगन मैंने डाल दिए हैं और इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में मैंने डाल दी है 4 से 5 हरी मिर्ची लंबाई में काट कर। अब बारी आती है नमक की, तो वेजेस के अकॉर्डिंग मैं नमक डाल दूंगी। इन तीनों चीज़ों को 1 मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इसे 20 से 30 सेकंड के लिए ढक देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए लिड मैंने हटा कर देखिए, देखने से लग रहा है कि ये दोनों ही चीज़ें सॉफ्ट हो चुकी हैं, आलू भी सॉफ्ट हो चुके हैं और बैगन भी। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये 3 टमाटर, तो इन्हें मैंने डाल दिया। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ ये पाव भाजी मसाला, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाता है। तो ये पूरा पैकेट मैं इसमें डाल दूँगी। बस हमें दूसरे कोई भी मसाले डालने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। और बस चारों तरफ से अच्छे से चला देंगे हम इसे। ये देखिए परफेक्ट सब्जी हमारी 2 मिनट में बनकर तैयार हो गई है। लंच बॉक्स के लिए, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए, आपके ब्रेकफास्ट में, आपके डिनर में, किसी में भी ये सब्जी बनाकर अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो उन्हें लाइक कीजिए, बेनिफिशियल लगते हैं तो आगे से आगे शेयर कीजिए। आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और यूट्यूब पर अगर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो फिर देर किस बात की है, बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए। Thank you.